मर्यादा पुरुषोत्तम राम के जन्म दिवस पे आप सभी को ढेर सारी शुभकामनाएं। ठीक, राम कहाँ है? राम हर घर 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 में है। कहा भी जाता है राम तो घर घर में है, राम हर आंगन में है। मन से रावण जो निकाले उसके मन में राम है। तो राम का अस्तित्व हर जगह है। इस राम के अस्तित्व को अपने जीवन में उतारिए और उन सभी कर्तव्यों को निभाइए जिस प्रकार भगवान प्रभु श्री राम ने अपने कर्तव्यों को निभाया। आज की शुरुआत एक ऐसी वीडियो से करते हैं जो पिछले दिन यानी कल के दिन में एक बहुत बड़ी खबर बनी। लोगों के मन में ही निराशा और, और असमंजस की स्थिति बनी हुई है कि क्या अब पैसे देने के भी पैसे कटेंगे। ठीक, ये सवाल लगातार मन में आ रहा है कि सरकार ने कुछ ऐसा कर दिया कि एक तो सरकार कह रही है कि कैशलेस हो जाओ, ठीक है, अर्थात जो है सारा पैसा ऑनलाइन भेजो, और अब ऑनलाइन भेजने के भी क्या पैसे कटेंगे, अर्थात पैसे पर पैसे कटने वाली बात कहीं वो उसी तरह तो नहीं जैसा कि आप जानते हैं जीएसटी जब आया था तो कहा कि कर पर कर से मुक्ति मिलेगी, तो क्या यहाँ पैसे पर पैसे का टैक्स लगाकर उसी को अपनाया जा रहा है? तो चलिए इस बात को आसान शब्दों में समझने का क्या करते हैं, प्रयास करते हैं। ठीक है, तो आपने देखा कि इस तरह की खबर एक कल पूरे दिन भर मीडिया में छाई रही, आपने न्यूज में भी सुना होगा, पेपर में भी सुना होगा, बहुत सारे चैनलों पर सुना होगा। उसी चीज को हम थोड़ा और आसानी से आपको बताने का प्रयास करते हैं कि ये खबर है क्या। तो पिछले दिनों एनपीसीआई ने, एनपीसीआई क्या है तो आप जानते हैं भारत में जो यूपीआई का संचालन करती है वो संस्था है एक National Payment Corporation of India, उसने एक नोटिस जारी किया और नोटिस में यह बात कही गई कि एक अप्रैल से, एक अप्रैल से पीपीआई पर 1.1% चार्ज कटेगा। तो सवाल ये कि पीपीआई क्या है, कौन से ट्रांजैक्शन पर 1.1% की चार्ज की बात कर रहे हैं और कितना कटेगा और कैसे कटेगा, इस चीज को और ज्यादा समझते हैं कि पीपीआई क्या है। पीपीआई प्रीपेड पेमेंट इंटरफेस, समझ लीजिए कुछ इस तरह से कि जैसे एक व्यक्ति से दूसरा व्यक्ति व्यापार करे और बीच में एक बिचौलिया आ जाए, तो जो बिचौलिया है ये प्रीपेड पेमेंट इंटरफेस है, और बिचौलिया आएगा तो पैसा तो लेगा ही। बिचौलिया जब आएगा तो क्या लेगा, पैसा, अपना चार्ज लेगा कि हम आपके लिए काम कर रहे हैं, हम आपका पैसा दूसरे तक पहुंचा रहे हैं। तो पीपीआई इससे जुड़ा हुआ है। अभी खबर की पूरी और सच्चाई समझते हैं कि जो ये सरचार्ज कटने की बात हो रही है, आसान भाषा में हम उसे आपको चुंगी कह लेते हैं। ठीक है, क्या समझ लिया जाए कि चुंगी, तो चुंगी तो कटेगी। सवाल है कि एनपीसीआई ने कहा है कि 1.1% कटेगा तो कटेगा तो है ही, अब कितना कटेगा और कैसे कटेगा, तो एनपीसीआई ने इस बात को कंफर्म किया कि ये चुंगी ग्राहक की नहीं कटेगी, यानी जनता पर प्रभाव नहीं बल्कि दुकानदार की कटेगी। ठीक है, कब कटेगी, वो भी तब जब आप 2000 रुपए से अधिक का ट्रांजैक्शन पीपीआई से करेंगे। अब पीपीआई सर बार-बार कह रहे हैं आप, तो ये पीपीआई का मतलब क्या है, ऐसा समझ लीजिए। ठीक है, बहुत सारे आपके मोबाइल में ऐप होंगे, वो ऐप कहते होंगे कि वॉलेट में पैसा डाल लो। एयरटेल का ऐप होगा, एयरटेल वॉलेट दिख रहा होगा, अमेजन का होगा, अमेजन वॉलेट दिखता होगा। ठीक है, ज्यादा चर्चित कौन सा, पेटीएम का वॉलेट दिखता है। तो ऐसे सभी वॉलेट से जब हम दुकानदार को स्कैन करके, ठीक है, उसके यूपीआई को स्कैन करके पैसा भेजेंगे, तब इस पर क्या कटेगा, चार्ज कटेगा। अब कैसे कटेगा ये भी यही है।
तो यहाँ पे लिख रहा है चुंगी तो कटेगी ही, पर किस पर, जब हम किस पर कैसा पेमेंट करेंगे, वॉलेट पेमेंट। वॉलेट पेमेंट आजकल के जमाने में कौन करता है? यहाँ पर तो हम तो जब दुकान पे जाते हैं सीधे अपने मोबाइल से गूगल पे या अन्य कोई भी यूपीआई खोलते, डायरेक्ट स्कैन करते, पेमेंट हो जाता है। तो इसमें आपको परेशान होने की जरूरत नहीं है। ठीक, ये उन लोगों के लिए है जो, ठीक है, पहले अपने पेटीएम से अपने वॉलेट में पैसा डालते हैं, अपने अमेजन से अपने वॉलेट में पैसा डालते हैं, फिर उसके बाद उससे क्या करते हैं, ट्रांजैक्शन करते हैं। यानी भारत की लगभग निन्यानवे परसेंट आबादी पर इस रूल का कोई असर नहीं पड़ेगा। तो यह बात दिमाग में बैठा लीजिए कि आपका पैसा नहीं कटेगा। एक कटना भी क्या है कि जो कटेगा और जो वॉलेट से भी कटेगा ना, वो आपका नहीं कटेगा, जो ले रहा है, जिसके पास जा रहा है उसका कटेगा। यानी कि चुंगी कटेगी पर आपकी नहीं, दुकानदार की कटेगी। किसकी कटेगी? दुकानदार की कटेगी। यानी जो पैसा लगेगा 1.1% यानी जो चार्ज लगेगा वो दुकानदार का लगेगा। अब सवाल ये कि किस प्रकार का ट्रांजैक्शन, तो वॉलेट ट्रांजैक्शन, ये भी आपने समझा। तो फिर से ठीक है, एनपीसीआई ने कहा कि UPI is free, fast, secure and seamless, मतलब कि UPI फ्री है, सेफ भी है और हमेशा इसी रूप में कार्यरत रहेगा। और इसकी समीक्षा हम 30 सितंबर तक करेंगे कि ये जो PPI वाला पैसा है इस पर जो चार्ज काट रहे हैं वो किस प्रकार से और आगे बढ़ाया जाए या कुछ बदलाव इसमें लाया जा सकता है। ऐसी खबरों को और बेहतर तरीके से जानने के लिए यह भी जानिए कि कैसे, ठीक है, चुंगी कितना कटेगा। चुंगी हर जगह बराबर नहीं कटेगा, ईंधन पर कितना कटेगा 0.5%। तो सवाल इनका ही है, ठीक है, क्योंकि जब आप कहीं जा रहे होते हो तो आपको जब हाईवे पर सफर करते हैं तो आपको दिखता है जगह जगह टोल टैक्स, और वो टोल टैक्स आपके वॉलेट से कटता है। ठीक है, तो वहां भी ज्यादा समस्या नहीं है, क्योंकि आप जरूरी थोड़ी ना है कि कौ-, कौन सा टोल टैक्स होगा जो आपसे 2000 रुपए से ज्यादा का चार्ज लेता है। कोई भी 2000 से तक चार्ज नहीं लेता, 300, 400, 500 लगता है और वो बिल्कुल फ्री है। वो बिल्कुल क्या है, फ्री है। तो ये भारत की 1% जो ऐसे लोग हैं जो वॉलेट से पेमेंट करते हैं उनका कटेगा। ये कितना कट रहा है अन्य क्षेत्रों में भी जान लीजिए, टेलीकॉम में, पोस्ट ऑफिस में, एजुकेशन में, एग्रीकल्चर में, इसका कुछ खरीदारी आप करते हैं तब 0.7% कटेगा। सुपरमार्केट में जाके करते हैं तो 0.9% कटेगा, किराना स्टोर में जाके करते हैं तो 1.1% करेगा। यानी फिर से वही बात कि चुंगी कटेगी लेकिन आपकी नहीं, दुकानदार की कटेगी। ठीक, तो सवाल ये कि दुकानदार क्या अपने जेब खर्च करना चाहेगा, अपनी जेब खाली करना चाहेगा? कहा भी जाता है कि कद्दू कटेगा तो सब में बटेगा, मतलब कि उसका जाएगा तो आप पर भी असर डालेगा। जैसा क्रेडिट कार्ड से जब आप पेमेंट करते हैं तो दुकानदार कुछ बढ़ा कर लेता है। तो हो सकता है कि जब आप वॉलेट से पेमेंट करने जाएं तो दुकानदार सोचेगा कि हम क्यों भार उठाएं, पेमेंट आप कर रहे हो, चॉइस आपकी है, बाहर भी कौन उठाए, आपसे ही। तो 2000 का वो आपसे 2020 रुपया भी ले सकता है, 2021 रुपया भी ले सकता है। ठीक, तो ऐसी, ठीक है, यह पूरी बात यहाँ स्पष्ट करता है कि एनपीसीआई ने जो भी नोटिस यूपीआई पे जारी किया है, ठीक है, वह नोटिस आम जनता को प्रभावित नहीं करेगी। तो आपको अपने दोस्त को पैसा देना है, ठीक है, अपने दोस्त को यूपीआई से यूपीआई, बैंक से बैंक ट्रांजैक्शन करना है तो कोई पैसा नहीं लगेगा। दुकान पर सामान खरीदना है, ठीक, डायरेक्ट ट्रांसफर कर रहे हैं यूपीआई से यूपीआई, कोई पैसा नहीं लगेगा। किसी से उधार लिए थे वो आपको वापस भेज रहा है आपका पैसा, कोई पैसा नहीं कटेगा, कोई पैसा नहीं कटेगा। पैसा तभी कटेगा जब आप वॉलेट से क्या करेंगे, पेमेंट करेंगे। तो वॉलेट में डालने पर भी पैसा कटेगा क्या? वॉलेट में, अपने वॉलेट में आप खाते से पैसा डालते हो तो उसका भी नहीं कटेगा, उसका भी नहीं कटेगा। तो ऐसी सभी खबरों को आसान भाषा में समझने के लिए मुझसे जुड़े रहिए। आप सभी को बहुत धन्यवाद। देखते रहिए और ऐसी सभी चीजों को जानते रहिए। धन्यवाद।